हलो गाइस वेलकम टू पूरी पढ़ाई तो आज हम देखेंगे html style attribute का introduction html style attribute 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 मिस होता है properties तो किसी भी चीज की properties को अगर आपको change करना है किसी भी website में तो आप style attribute का use करेंगे मैं आपको properties दिखा देता हूँ just like आपके पास एक example है पूरी पढ़ाई तो इस website में आप देख सकते हैं कि यह जो text है यह जो text है वो black से लिखा हुआ है और यह जो text है वो red से लिखा हुआ है और यह text blue से लिखा हुआ है और काफी आप text में दे सकते हैं ये वाला जो text है और ये वाला text है इसमें ये थोड़ा सा बड़ा text लिखा हुआ है और ये काफी बड़ा text लिखा हुआ है तो अगर आपको text की properties को change करना है मतलब आपको size को change करना है color को change करना है या फिर आपको जैसे आपका इसका background दिख रहा है ये आपको background जो दिख रहा है इस तरह का आपको background लगाना है तो ये सब चीजे आपकी style attribute से बनेंगी style attribute देखते है style attribute तो आपका जो syntax है में ली syntax क्या होगा, मतलब लिखने का तरीका कैसे होगा आप सबसे पहले लिखेंगे style उसके बाद लिखेंगे property उसके बाद value मैं आपको एक example देदा हूँ छोटा सा जैसे कि आपको काफी चाजी चीजे सुन में आ जाएंगी style style आपको लिखना पड़ेगा ये pre-formatted लिखा हुआ है तो आपको style लिखना पड़ेगा उसके बाद equal to जैसे font size property में हम कुछ भी लिख सकते है font size है color है ठीक है न ये सब चीज़े हम next videos में देखेंगे अलग-अलग font size को कैसे increase करते हैं या फिर color कैसे लगाते हैं या फिर background कैसे change करते हैं तो ये example है चोटा सा font size को change करने के लिए या फिर background color को change करने के लिए तो ये आपके सिर्फ html style attribute का introduction था और next हम देखने वाले हैं कि ये सब style attributes कैसे कैसे use कर सकते हैं और कौन-कौन style attributes हमाई पास होते हैं तब तक के लिए good bye thank you, meet me in our next video your feedback is valuable for all so please comment like and share with your friends thank you